साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel smart Fauji Bhai में। तो साथियों, ये जो स्क्रीन पर आप लेटर देख रहे हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेटर है आप सभी के लिए। जो भी एसएससी और रेलवे की जो एग्ज़ाम हुए हैं और जो होने वाले एग्ज़ाम हैं, उसके रिगार्डिंग ये लेटर है। ये लेटर PMO से जारी हुआ है और इस लेटर को जारी करने के पीछे क्या मकसद है उनका, क्यों जारी करना पड़ा? क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स जो है वो PMO को लगातार अपने जो है चिट्ठियाँ लिख रहे थे कि जो हमारी भर्तियाँ पेंडिंग है उनको जल्दी से जल्दी उसका जो हल निकाला जाए, जिसके कारण उनको जो है ये लेटर जो है वो टाइप करना पड़ा कि हम इस पे क्या हम काम कर रहे हैं और क्या नहीं कर रहे हैं। तो इस पे सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों, ये जो लेटर टाइप हुआ है इसमें, ये जो लेटर टाइप हुआ है PMO की तरफ से, ये देख सकते हैं सब्जेक्ट, इसमें सब्जेक्ट में स्पेशल लिखा हुआ है ये major issue raised in the mass petitioners received in PMO। जो आपके मेजर इशूज़ हैं जो उन्होंने, जो कैंडिडेट ने यहाँ पर दर्ज करवाए हैं PMO में, वो उनको ये रिसीव हुआ है। तो देखो, prime minister office HR cell, human resource cell जो है वहाँ से साउथ ब्लॉक न्यू दिल्ली आप देख सकते हैं। तो इसमें क्या लिखा हुआ है देखें, it is observe that there has been a sudden increase in the flow inflow of petition on right to PM received from youth on employment issues. तो ये उन्होंने बोला कि ये माना गया है कि मतलब ऑब्जर्व किया गया है कि अचानक ही जो पेटिशनर जो राइट टू पीएम, जो पीएम को पत्र लिखने के लिए जो है, जो अनएम्प्लॉयमेंट के लिए जो पत्र लिखा जा रहा है, वो अचानक ही जो इसका इनफ्लो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। मतलब इतने सारे लेटर उनके पास पहुँचे हैं। क्या लिखा हुआ आगे, preliminary analysis through that around seventy percent of such petitioners receive to issue such as inordinate delay in the competitive of recruitment process, irregular irregularities, procedural issues, availability of less। तो यहाँ पर ये बोला गया कि जो 70 परसेंट इशूज़ हैं दोस्तों, जो 70 परसेंट जो केस दर्ज हुए हैं, पिटीशन जो याचिका दायर हुई है, वो जो आपके एसएससी के एग्ज़ाम हों या कुछ भी अदर एग्ज़ाम है, उसमें जो लेट लतीफ़ी है उसके बारे में जो है वो उन्होंने दर्ज करवाया है, अपना याचिका जो है दर्ज करवाई है PMO ऑफिस में। और आगे लिखा हुआ एसएससी एंड रेलवेज, एसएससी और रेलवे की जॉब है मेनली जो रिक्रूटमेंट है उसके बारे में सबसे ज़्यादा जो है वो यहाँ पर पीएम को पत्र लिखे गए हैं। Some suggestion have also been give state wise, कुछ एक जो सुजेशन है आपके सुझाव हैं वो स्टेट वाइज अलग से दिए गए हुए हैं। और नीचे इन्होंने सेकंड में लिखा हुआ है a short analysis on the their petition has been prepared and finding with respect to issues and attached annexure two. तो यहाँ पर बोला कि जो आपका जो शॉर्ट एनालिसिस है इसमें जो विश्लेषण किया गया है पिटीशन के लिए वो तैयार किया गया है और उसके पे बारे में हमने क्या निर्णय लेना वो नीचे एनेक्सर टू में दिया हुआ है। और यहाँ पर लिखा हुआ है it is directed that report DOP to make further analysis and systematical improvement timely redress. जो आपकी जो भी सिस्टमेटिकल इम्प्रूवमेंट होगी इसमें जो भी कुछ होगा उस पर बहुत ही जल्द वो है वो कार्रवाई की जाएगी दोस्तों। तो अब ये देखो उनको भी पता चल गया है PMO को भी कि जो ये एसएससी और रेलवे, इनकी जो एग्ज़ाम लेट लतीफ़ा सही हो रही है उसके बारे में उनको बहुत जल्दी से जल्दी दोस्तों काम करना पड़ेगा। तो जितने भी मेरे Ssc GD के भाई और बहन हैं वो जल्दी से जल्दी जो है दोस्तों अब आपको एक ही काम करना है कि लगातार जो है आप सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से, चाहे वो ट्विटर हो, चाहे वो फिर आपका फेसबुक हो, फेसबुक पेज हो Ssc GD के कुछ भी हो, या यूट्यूब के माध्यम से, यूट्यूब चैनल जितने भी हैं उनके माध्यम से कहीं ना कहीं से जो है आपको आवाज़ जो उठानी पड़ी, तभी हम सबको जो है ज्वाइनिंग मिल सकती है। क्योंकि अब बहुत जल्दी ये प्रक्रिया होगी और जो जो भी इशूज़ होंगे इसके अकॉर्डिंग उनको काम करना पड़ेगा दोस्तों। तो जल्दी से जल्दी जो है अब जैसे ही लॉकडाउन वगैरह ओपन होता तो हमको एक बार दिल्ली फिर से अपना जो एसएससी का मुद्दा है वो उठाना पड़ेगा हम सभी को, एसएससी का join all medical fit candidates का, तभी कुछ होगा। क्योंकि यार हम देखते हैं कि जब भी ट्विटर ट्रेंड करवाना होता है तो भी बहुत सारे कम से कैंडिडेट्स जो हैं वो उसमें ट्वीट करते हैं। तो मुझे लग रहा है पचपन हज़ार में से ये लग रहा है कि पंद्रह सौ कैंडिडेट्स भी नहीं बचे हुए हम, इसका मतलब तो यही लगता है। बहुत सारे कैंडिडेट्स जो हैं वो नेक्स्ट भर्ती की तैयारियों में लगे हैं कि चलो नेक्स्ट भर्ती आएगी। तो यार आपने जो इस भर्ती में जो जितना जी जान से मेहनत लगाई थी, अगर आप तीन साल के लिए और वेट करोगे, क्यों ना इसी में थोड़ा सा और हम थोड़ा सा और एफर्ट लगाएँ और इसी में जॉब पा लें। एक बार और ट्राई करनी चाहिए हम सभी को। अगर लॉकडाउन ओपन होता दिल्ली में तो एक बार फिर से हम सरकार के समक्ष अपनी मांग रखेंगे। तो इसमें आप सभी का जो है वो साथ ज़रूरी है दोस्तों। तो अभी देखते हैं नेक्स्ट लॉकडाउन जो है वो कब ओपन होता है दिल्ली में, उसके बाद हम आपको कोऑर्डिनेट करेंगे सभी को और जो है वो दिल्ली आने की कृपा करें सभी भाई बहन। जय हिंद, जय भारत।